बुकम के बाद कई जगाओं से लोगों की तस्वीरे और वीडियो सामने आये हैं जिसमें लोग अपने घरों को छोड़कर बाहर सड़कों पर दिखाई दे रहे थे बुकम के बाद नेपाल में हर जगार दर का माहौल है बीती देर रात भुकम ने नेपाल की धर्ती को हिला कर रख दिया और इस भीशन भुकम से नेपाल में भारी नुकसान हुआ है और काफी घर जमीन दोज हो गए अभी भी घरों के मलबों में सेक्टों लोगों के दबे होने की आशंका है बतादे कि नेपाल में अब तक करीब 140 लोगों की मौत हो चुकी है नेपाल में आये भुकम का सर दिल्ली, नौइडा, भोपाल, वारानसी, लखनाओ, पटना और भी कई जगाओं पर महसूस किये गए बतादे कि 4 नवंबर 2023 को जजर कोट जिले के पीपल दंडा गाओं में आये भुकम के बाद श्रतिग्रस्त घर, खंडर में तबदील हो चुके हैं सुरक्षा दिकारियों ने 4 नवंबर को बताया कि नेपाल के सदूर इलाके में राद भरायर भुकम में कम से कम 130 लोग मारे गए और भुकम के बाद लोगों को बचाने के लिए बड़ी संख्या में सैना अभी भी मौके पर मौचूद है